हेलो फ्रेंड्स आज हम लॉलिता इन 1997 के एक हॉलिवड मूवे एक्स्प्रेंड करने वाले हैं ये मूवी एक बहुती कॉंट्रवर्शन नोवल पर बेस्ट है ये मूवी एक सची घटना पर आधरीत है इस मूवी में कुछ चीज़े आपको गलत लग सकती है क्योंकि इस मूवी के क्यारेक्टर ही गलत है तो चलिए इस मूवी एक्स्प्रेंड करना स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमें हमारा में क्यारेक्टर हमबर्ट एक गाड़ी में दिखता है ये इंजोर्ड है और ये चलता जा रहा है हमबर्ट फिर उसके लाइफ की स्टोरी हमें सुनाता है यह कहता है कि लली ता मेरा प्यार थी मेरा सब कुछ थी, मेरी जिंदेगी थी यह जो स्टोरी है यह हमबर्ट की पॉइंट अफ विव से इसी वज़े से यह ज़रा डियोल हो सकती है आदमी जब अपनी स्टोरी सुनाता है तो अपनी खुद की गलत चीज़े भी रोमेंटिसाइज करकर या कुछ सही तेरिके से बताना चाहता है पर आप ज़रा ओपन माइंड रखिये कि चीज़े किस तरह से एक्च्वल में हुई होगी और फिर इससे एनलाइज करिये हमबर का बच्वन यानिक 1921 हमें दिखता है हमबर कहता है कि जब मैं छोटा था सिर्फ 14 साल का तभी उसे प्यार हो गया था उसके टाउन में एक लटके आई थी जिसका नाम एनाबेल था इसके प्यार में बढ़ गया था इसके बाद इन दोनों की रिलेशन्शिप भी हुई थी एक दोनों दूसरे से बहुत प्यार करते थे पुरा समर इन्होंने एक साथ गुजरा था बहुत सारी मेमरीज इन्होंने बनाई पर एनाबेल को एक बीमारी हो गए सी वज़े से वो मर गए इसके बाद हमबर्ड हार्ट ब्रोकन हो गया हमबर्ड फिरम से कहता है कभी दूसरी बार मुझे प्यार हुआ ही नहीं तो हमेशा एनावेल को ही याद करता रहा इसके बाद उसके लाइफ का वो एक अलग इंसिडन्ट सुनाता है गयता है कि वो प्रोफेसर बन चुका था उसे और एक अच्छी सी जॉब मिलने वाली थी जहाँ पर वो टीचिंग करने वाला था हमबर्ड एक इंगलिश टीचर था और वो फ्रांस जाकर आया हुआ था तो उसे उनके कल्चर पर एक बुक लिखनी थी उसे जॉब को जॉइन करने में थूड़ा सा टाइम था और ये टाइम वो बुक लिखने में बिदाना चाहता था तोड़ी शांती हूसे मिलनी चाहिए इसलिए एक छोटे से गाव में उसके अंकल के साथ वो रहना चाहता था जब उसकी अंकल उसे स्टेशन पर लेने के लिए आए और घर लेकर गए तो उनका घर बड़बाद हो चुका था वहाँ आग लगी थी और सब कुछ तबाह हो गया है हमबर्ड को कही न कही तो रहना है तो हमबर्ड के अंकल उनके फ्रेंड की यहाँ इनका इंतजाम करवा देते है अंकल का फ्रेंड पहले ही मर चुका है और उसकी वाइफ अफ वहाँ रहती है फ्रेंड की वाइफ के पास खाली रूम है तो यहाँ पर हमबर्ड रह सकता है फ्रेंड की वाइफ का नाम हेज होता है जब हमबर्ड को देखती है तो इंस्टनली उससे वह attracted होती है हमबर्ड फ्रांस जा चुका है तो इसे भी यह बहुत यह अच्छा लगता है हमबर्ड को उसका रूम दिखाती है जब हमबर्ड रूम दिखता है तो उसे जरा भी पसन नहीं आता क्योंकि इसमें बहुत जादा मैस होती है हमबर्ड फ्र अपने प्लांस इंस्टनली चेंज कर लेता है उसे लगता है कि अब उसे यहाँ नहीं रहना चाहिए हेस भी यह समझ जाती है हेस फिर कहती है कि चलो नीचे तुमें एक में जगा दिखाती हो तुम पहले हो देख लो उसके बाद अपना माइंड तुम मेक अप करना एक अच्छी सी गार्डन हेस की होती है जो हमबर्ड को दिखाना चाहती है नीचे जब वो उसे लेकर जाती है तो हेस की डॉटर हमबर्ड देखता है हेस की डॉटर का नाम ही लॉलिता है जो हमारी फिल्म का टाइटल है जब हमबर्ड ललिता को पहली बाद देखता है तो उसे एनवेल की याद आती है एनावबल और हमबर्ट दोनों 14 years के ही थे जब एक दुसरे से उन्होंने प्यार किया था और ललीता भी 14 years की है हमबर्ट सिर्फ ललीता के पास रहना चाता है इसी वज़े से रूम लेने का decide करता है हमबर्ट काम करते हैं ललीता को देखता रहता है उसका एक डायरी होती है जिसमें ललीता के बारे में लिखता है हमबर्ट फिर कहता है कि बहुत सारी लड़कियों में से अगर कोई लड़की तुम्हें चूज करने होगी तो तुम्हें सही से करने पाऊगे तुम अगर बहुत ही intelligent होगे तभी तुम सही लड़की choose कर पाऊगे और हमबर्ड कहता है कि मैंने वो choose की है ललीता में demonic qualities है और वो बहुत ही beautiful है ललीता में जो power है यह कोई भी देख नहीं सकता पर मैंने यह ढूम ली है ललीता का room हमबर्ड के room के सामने ही होता है रात में हमबर्ड अपनी book पर काम कर रहा होता है उसके type writer का आवाज आता है तो ललीता आ जाती है हमबर्ड कहता है क्या मेरी वज़े से तुम सो नहीं पा रहे और वो अपनी writing बन कर देता है ललीता कुछ भी बोलती नहीं और नीचे आ जाती है फ्रीच से ice cream निकालती है और खाती है यह सब हमबर्ड नीचे आकर देख रहा होता है next day हमें देखता है कि हमबर्ड अपने book पर काम कर रहा होता है तब ललीता उसके पास आती है तो कहती है कि उसे बहुत ही नीचे आ रही है हमबर्ड भी कहता है कि मुझे भी ऐसा ही लग रहा है ललीता पुछती है क्या तुम सो नहीं पाते है हमबर्ड कहता है तुम्हें क्या बताओ मुझे नीचे नहीं नहीं आती ललीता फिर डायरेक्ली हमबड के पास आजाती है और उसके लैप में बेट जाती है उससे बुश्ती है क्या मेरे गाल पर पिमपल है हमबड केता है कि नहीं तुम तो मेरे लिए बहुत ही परफेक्ट हो जबे दोनों बात कर रहे होते है तो ललीता की मदर का यानी की हेज का नीचे से आवाज आजाता है ललीता जल्दी से अपने रूम में चली जाती है नेक्स जिल ललीता हमबड के लिए ब्रेक्फास लेकर आती है तो कहती है कि प्लीज मौम को मन बताना मैंने तुम्हारे सब कुछ वेकंस खा लिये है यहाँ पर वो हमबड से फिलर्ट कर रही होती है इसके बाद हम दिखता है ललीता हेज और हमबड यह सब जुला जुल रहे होते है यहाँ पर ललीता हमबड के पास ही बेठी हुई होती है है इस शैंपेन पेरे होती है उसका क्लास खतम हो जाता है तो चली जाती है ललीता हमबड से कहती है कि मेरी मदर तुमें लाइक करने लगी है तुम जो भी सब कहोगे वो मान लेगी ललीता फिर हमबर्ट को कहती है कि उसे कहो कि हमें लेक पर जाना है ललीता को वहाँ जाना होता है इसलिए उसे मैनुप्रेट करती है हेज फिर वापस आती है और यहाँ बातो बातो में हमें पता जलता है कि ललीता बहुत ही अच्छा डांस करती है हमबर्ट कुस का डांस देखना होता है ललीता को जादा यहाँ बेटना नहीं होता तो अंदर जली जाती है मुजिक लगाती है और डांस करती है हमबर्ट और हेज अब यह दोनों अकेले बैलकनी में है हेज को इसे बात करनी है, पर हमबड इसमें इंट्रेस्टेंट नहीं है वो अंदर जाकता है और ललिता जो डांस करी होती है, यही देखने लग जाता है इसके बाद हम देखते हैं, कि यह तीनों लेक पर आय हुए है हेज आज बहुत ही रोमेंटिक होती है वो हमबड से कहती है कि मेरा एक सपना है कि हम सब एक घर में हमेशा के लिए रहे है हेज को घर के काम का लोड आता है तो इसलिए वो एक मेड भी रखना चाहती है हमबर्ट पुछता है कि अगर तुम हमेशा के लिए मेट रहोगी तो वो कहा रहेगी हेज कहती है कि वो ललीता के रूम में रहेगी हमबर्ट पुछता है कि ललीता फिर कहा जाएगी हेज कहती है कि जल से जल मैं उससे समर कैम भेज दूंगी और उसके बाद उसे बोटी में डालने वाली हूँ इसके बाद ललीता हमें डारेक्ली समर कैम पर जाती हुई दिखती है हेज ने ललीता को कहा होता है कि हमबर्ड भी इसके लिए एगरी करता है ललीता को बहुत ही heartbroken महसूस होता है जब ललीता यहां से जा रही होती है तो हमबड अपनी खिड़की से इसे देखता है ललीता गाड़ी से उतर जाती है और हमबड के रूम में आ जाती है उसे गली लगाती है और किस करकर चली जाती है हमबड फिर ललिता की रूम में आता है ललिता के कपड़े हाथ में लेता है और उसकी खुशबू लेता है हमबड को फिर एक मेट आकर हेज का लेटर दे कर जाती है इस लेटर में हेज ने हमबड को प्रोपोस किया उता है लेटर में वो लिखती है कि मैं तुमसे बहुत ही प्यार करती हूँ और मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ अगर तुम यह नहीं चाहते तो तुम यहाँ से अभी चले जाओ क्योंकि उसका डिल जुट जाएगा अगर वो फिर से हमबड को इस घर में देखीगी अब हमबड हमसे कहता है उसके दो विक्स बाद ही हम दोना ने शादी कर ली अगर उसने यह शादी नहीं की तो ललीता को फिर से कभी भी देख नहीं पाएगा यह ललीता के साथ रहने का उसका एक चान से इसी वज़े से वो इसे एकसिप कर लेता है एक दिन हेज हमबर्ड की रूम में आती है तो वो कुछ लेकरा होता है एक ड्रॉवर देखती है जो लॉक्ट होता है यह हमबर्ड से बुछती है कि इस ड्रॉवर में क्या है हमबर्ड केता है कि मेरी कुछ सिक्रेट चीजे है इसके बाद हमबर्ड हमसे केता है कि हेज मेरे सा वो कुछ करने पाये एक दिन हमबड बाहर गया था और जो भो घर पर एक भैसी है इस 뭔सदे को कहती है और कहती है ये तुम एक मौंस्टर हो कोई भी आदमी ये सब नहीं सकता अब उसे डिवॉस चाहिए है जल से जल्दी मुझे डिवॉस देदो हमबर्ड को क्या करना चाहिए कि हम कुछ ड्रिंक्स लेते इसके बाद में तुम्हें सब कुछ समझाओंगा हमबर्ड थोड़े टाइम में ड्रिंक्स बनाता है जब वो लीविंग रूम में आता है तो उसे कॉल आता है इस कॉल पर उसे पता चलता है कि उसकी वाइफ मर चुकी है वो कहता है कि मेरी वाइफ तो घर में ही है जब वो देखने के लिए जाता है तो हेज वहाँ नहीं होती वो बाहर भागते भागते जाता है हेज के हाथ में लेटर्स थे जो पोस्ट करने वा है क्योंकि उसके और ललीता की बीच में सिर्फ हेस थी और वो अब मिट चुकी है हमबड फिर ललीता को लेने के लिए समर कैम आता है वहां की समर कैम की लेड़ी उसे कहती है कि ललीता को लेने के लिए चारली को में भेशती हूँ चारली और ललीता एक दूसरे क्याचे फ्र गाड़ी में ललीता हमबर्ट से कहती है कि मैं तुमसे फेद फूल नहीं रही यानि कि दूसरे लटकों के साथ उसने बहुत सारी चीज़े की है ललीता कहती है कि मुझे लगता है कि तुम्हें इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ेगा हमबर्ट कहता है तुम ऐसा क्यों कह रही ललीता हमबड के लाप में बेटी हुई है यह देखकर पुलीज भी शर्मा जाता है और आगे चला जाता है हमबड ने ललीता और उसके लिए एक अच्छा सा होटेल बुक किया होता है वो एक की रूम बुक करता है जहाँ पर एक की बेड में ललीता के साथ उसे सोना पड़े होटेल के लौबी में ललीता एक आदमी को देखती है इस आदमी के डॉक के पास ललीता जाती है यह आदमी केता है कि मेरा डॉक किसी को भी पसंद नहीं करता पर तुम उसे अच्छी लगती हो इसके बाद हमबड ललीता को उसके रूम में लेकर जाता है ललीता जब इद कि यह तो बुछती है कि क्या हम दोनों एक ही बेड़ पर सोने वाले है अगर मदर को पता चला तो हम दोनों को मार देगी हमबड फिर एक्स्क्यूज बनाता है वो कहता है कि हम उतने रीज नहीं है कि दो अलग-अलग रूम ले सके हमबड ललीतों को बताने की कोशिश करता है कि वो दोनों एक ही रूम में है तो उन दोनों में कुछ हो सकता है पर यह बोल नहीं पा रहा होता तो ललीता ही बोल देती है रात में जब यह दोनों डिनर करें होते है तो डिनर टेवर पर ललीता कहती है कि मैं उस आदमी को जानती हो वही आदमी है जिसके डॉक के साथ ललीता पहले खेल रही थी ललीता गहती है कि एक बहुत ही फेमस राइटर है इसने बहुत सारे प्लेज लिखे होते है ललीता इस आदमी से एट्रेक्टेड होती है जब यह दोनों अपने रूम में आ जाते है तो हमबर्ड ललीता के शूज विगरा निकालता है विल्टी और हमबर्ड एक दुसरे से बात करते है जनरल वेदर के ऐसा है किस तरह का यह होटेल है इसके बारे में वो बात करते है पर हमबर्ड को हमेशा लगता है कि विल्टी उसकी डॉटर के बारे में ही बात कर रहा है यह जो आज ललीता के साथ है तो उसे वो ज़रा डर रहा है उसका conscious हुसे कह रहा होता है कि सब लोग को पता है कि वो ललीता के साथ क्या करने वाला है हमबड फिर रात में आकर ललीता के बेड़ पर ही सो जाता है जब सुबह होती है तो ललीता उसे किस करने लग जाती है उसके कार में कुछ बात उसे कहती है हंबड सप्राइस्ट होता है वो कहता है, क्या तुमने यह सब चीज़ें की क्या हैhmपρ ललीता कहती है कि तुम सप्राइस्ट हो जाओगे इसके बाद ये दोना इत दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है नेकसिन में ये ट्रैवल कर रहे है हमबड हमसे कहता है कि जिस तरह से शिकारी किसी ऐनिमल का हंड करता है उसे जिस तरह से लगता होगा उसी तरीके से मुझे आज लग रहा है ललीता केती है ये एक जगा पर गाड़ी जरा रोक लो उसे ज़रा कॉल करना होता है या अपनी मदर को कॉल करना चाहती है पर हमबड उसे कॉल करना नहीं देता उसे फिर वो सज बता देता है ललीता राद में बहुत रोती है वो हमबड को हेट करती है पर थोड़ी देर में हमबड के पास आ जाती है हमबड कहता है कि उसने मुझे फिर माफ कर दिया था उसके पास कोई option में नहीं था क्योंकि उसकी मदर मर चुकी है हमबड ललीता के साथ पुरी कंटे घुमना चाता था ये दोनों अब उनके जरनी में चल पड़े अब ये दोनों travel करते थे ललीता हमेशा हमबड को चिड़ाती रहती थी उसे एरिटेट करती थी पर हमबड भी ये सब सेन कर लेता था हमबड ने ललीता को drive कैसे करना है ये सब सिखाया हमबड कहता है कि मैं बहुत ही खुश था पूरे आकाश की खुशी मुझे मेल रही थी मुझे पता था कि जो सब हो रहा है ये सही नहीं है पर इससे उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता था कभी-कभी ललीता को अपनी मदर की याद आदे थी तो वो बहुत रोती थी अंबर की छुट्टी अब खतम हो चुकी है जहापर उसे जॉब करना है वह उसे जाना होता है जहापर उसे जॉब करना होता है उस सिटी में वो ललीता के साथ मूव हो जाता है ललीता को भी एक स्कूल में वहाँ एडमेशन लेकर देता है ललीता की स्कूल बहुत ही open minded है ललीता को भी ज़्यादा पढ़ने में इंटरेस्ट नहीं है तो इस स्कूल उसे support करती है थोड़े दिन गुजर जाते हैं और इनका रूटीन अच्छे से चल रहा होता है कूल में एक play होने वाला है जिसका part ललीता को बनना है पर हमबड को लगता है कि ललीता अगर दूसे लेड़कों से मिलेगी तो उसके साथ उसका चक्कर हो सकता है इसे वाज़े से वो इनसुक्योर है और ललीता को मना करता है ललीता मानने वालों मैंसे नहीं है ललीता हमबड के पास जाती है और उसे रिजाती है और उसे वो मना ही लेती है हमबड ललीता को थोड़े से पैसे देता है कि अपने आप पर वो खर्च कर सके ललीता ये पैसे भी ज़रा बढ़ा लेती है एक दिन ललीता की टीचर ललीता के बारे में बात करने के लिए हमबड को बुलाते है वो ललीता को लेकर ज़रा चिंदी थे हमबड बोचता है कि किस वज़े कि तुम्हें चिंदा है हमबर्ट थोड़ा सा डरने लग जाता है उसे शाक आता है कि ललीटा ने उन्हें सब कुछ बता दिया होगा पर यह इसके बारे में नहीं होता ललीटा के टीचर कहते है कि ललीटा जब सेक्स एजुकेशन का टॉपिक आता है तो उसमें बहुत ही डिस इंटरेस्टेड है हमबर्ट थोड़ा सा हसता है पर अपने आपको कंट्रोल कर लेता है हमबर्ट कहता है कि मैं इसके बारे में उसे समझाओंगा एक दिन हमबर्ट को पियानो टीचर का कॉल आता है ललीता एक्चुल में उसके पियानों के क्लासेस कर ही नहीं रही है हमबर फिर ललीता को बोस्ता है तुम्हारे क्लासेस किसे चल रहे है ललीता कहती है एक दाव मस चल रहे है हमबर कहता है कि तुमने दो क्लासेस मिस की है तुम कहा थी ललीता कहती है कि मैं मेरे फ्रेंड के साथ थी वो प्ले की तैयरी कर रही थी हमबर्ड इस वर बिलिव नहीं करता ललीता से उसकी फ्रेंड का नंबर लेता है ललीता ने जो कहा था उसकी फ्रेंड भी वही कहती है ललीता फिर गुसे में घर से बाहर निकल जाती है हमबर्ड उसे सिटी में बहुत ढूनता है ललीता एक कैफे में होती है ललीता फिर उसे कहती है कि मैंने अपना मन बना लिया है वो हमबर्ड के साथ सब कंट्री घुमना चाती है पर इस बार ललीता लोकेशन चूज़ करेगी हमबड को भी सुनकर बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उससे लगता था कि ललीता उससे दूर जाना चाती है ये दोनों फिर अपने सफर में निकल पड़ते हैं ये अलाग अलक टाउन गुमते हैं पर एक दिन हमबड नोटिस करता है कि उनका कोई पीछा कर रहा है ये ललीता को एक नोटबू निकलने के लिए कहता है और उस पर नमबड नोट कर लेता है ललीता हमेशा चिंगम खाती रहती है तो हमबड कहता है कि इस पर चिंगम मत लगाना एक दिन हमबर गाड़ी में पेट्रोल भरवाने के लिए रुखता है तो ललीता किसी से बात करी होती है यह वही आदमी है जो इनका पीछा कर रहा था हमबर जल्दी से भागते भागते ललीता के पास जाता है पर तब तक वो आदमी वहाँ से निकल चुका है हमबर ललीता से पूछता है क्या बोच रहा था ललीता कहती है कि वो आदमी सिर्फ डारेक्शन पूछ रहा था हमबड भी लगीदा को समझाता है कि तुम्हीं यंग हो और लोग तुम्हारा advantage लेना चाते है तुम्हें किसी भी stranger से बात नहीं करनी है अब फिर से थोड़े दिन गुजर जाते है एक दिन यह जंगल से जा रहे है और फिर से हमबड को लगता है कि उनका कोई पीचा कर रहा है हमबड एक जगा पर गाड़ी रोक लेता है उनकी पीचे पे जो उसका पीचा कर रहे थी एक गाड़ी भी रोक जाती है हमबड गाड़ी से बाहर निकलता है और उस गाड़ी के सामने चलने लग जाता है जो उनका पीचा कर रहा था वो जल्दी से गाड़ी रिवर्स में लेता है और वहाँ से भाग जाता है आगे चल कर हमबर्ड फिर से लिलिता को कहता है कि उसे वो कागस दे जिस पर उसने नमबर प्रेट लिखी हुई थी पर लिता ने इस पर जिंगम जिटका दिया था रहा गाड़ी का नमबर इस कागस पर नहीं है हमबर्ड बहुत इचिर जाता है और लिता को स्लैप करता है ललीता रोते-रोते गाड़ी से बहार निकल जाती है ये उसपर बहुत नाराज है पर हमबर्ड उसके पास आता है और उसे cry कहता है एंक टाउम में हमबर्ड और ललीता एक मौडल में रुखती है हमबर्ड को उस फुरोट्स वग्रा लेने के लिए बहार जाता है जब वो वापस आता है तो ललीता को पैट देखता है यह ज़रा डाइटी होते है तो हमबड कहता है कि मुझे पता है तुम कहीं बाहर जाकर आए हो ललीता इस पर खुशी बोलती नहीं यह सब वो डिनाई कर देती है हमबर्ड ललीता को जो भी सब पैसे देता था ये सब वो सेव करकर रखती थी हमबर्ड उससे पुछता है कि ये सब पैसे तुम क्यों सेव कर रही हो पर ललीता इस पर कुछ भी बोलती नहीं इन पैसो को लेकर इन दोनों में जगड़ा हो जाता है हमबर्ट को लगता है कि ललीता उसे छोड़ कर भाग जाना चाती है इसके उसे रात में बुरे सबने भी आते है फिर से ट्राइवल करने लग जाते है पर ललीता की तब्येद ज़रा खराब हो जाती है यह ज़रा वाइरल इंफेक्शन है तो ललीता को हस्पिटर में भरती करवा देता है रात बार ललीता को यही रुकना पड़ेगा तो डॉक्टर हमबर्ट को कहते है कि तुम अब घर चले जाओ तुम यहां रुके भी तो तुम उसे मिलने पाओगे क्योंकि वो बिमारी तुमें भी हो सकती है हमबर्ट अगली सुब़ा फिर तो हस्पिटर में कौल करता है ललीता केशी है यह वो पुछता है भाकी नर्स कहती है कि उसके अंकल आये थे और उसे लेकर चले गए हमबर्ट बहुत ही डर जाता है केता है कि इसा केसे हो सकता है हमबाफ Portal figure out करता है कि उनका जो पीछा कर रहा था वही ललिता को लेकर चला गया है भाकते-भाकते हो हॉस्पिटल में आता है और डॉक्टर को मारने लग जाता है उसे लखता है कि हॉस्पिटल ने मिल कर ये चाल चली है हमबर्ट फिर ललीता को ढूणने लग जाता है अलग-अलग शहर में हो जाता है अलग-अलग मॉटेल चेक करता है हॉस्पिटल से डिस्चार्ज लेते वल जो आदमी ललीता को लेकर गया था उसने अपना नाम और अपनी साइन दी थी तो अब हमबर्ट को उसके हैंड्राइटिंग पता है हमबर्ट अलग-अलग सिटीज में जाकर वो उसकी हैंड्राइटिंग ढूनता है मॉटेल के रेकॉर्ड चेक करता है उसे हमेशा से पता जल जाता है कि इस मॉटेल में ललीता और वो आदमी रुके थे हमपण हमसे कहता है कि ललिता को ढुणने के लिए उसने पूरे दो महाईने लगा है पर फिर भी उसे ढूणनी पाया अभ इसके बाद डिरेक्ली तीन साल गुज़र जाते है अभर्ड को एक दिन ललिता का लेटर मिलता है इस लेटर में ललीता लिखती है कि अब उसके शादी हो चुकी है वो अपने हस्बन के साथ रह रही है और उसे बेबी होने वाला है ललीता को कुछ पैसु की जरूरत है जो हो माग रही होती है उसका एड्रेस भी उसने लिखा होता है अब ललीता से मिलने के लिए निकल पड़ता है वो अपने साथ एक गन मिलेता है तागे प्रैक्टिस करता है जो ललीता को उससे जुदा करकर लेकर गया था उससे उसे बदला रेना है फाइनली वो ललीता के पास भूर चाता है हमबड ललीता के husband को देखता है ये वो आदमी नहीं है जो उनका पीछा कर रहा था हमबड उससे बात नहीं करना चाहता हमबड ललीता से बुच्छता है कि हो कौन था ललीता गई थी है कि क्या तुम्हें अभी भी पता नहीं है ललीता जिसके साथ गई थी वो क्विल्टी था ये वही वाइटर है जो पहली बार मौटे में नहीं मिला था जिसके कुत्ते के साथ ललीता खेल रही थी ललीता इस आदमी से एट्रेक्टेट हो गई थी इसे वज़े से उसके साथ वो चली गई थी ललीता फिर कहती है कि वो बुड़ा आदमी था वो sexually active नहीं था पर उसे छोटी लड़कियों की फिल्म बनाना अच्छा लगता था वो मुझसे भी वही काम करवाना चाहता था इसलिए मैं वहाँ से भाग गई इसके बाद वो दूसरे लड़के से मिली और उससे उसने शादी कर ली हमबड फिर ललीता को कहता है तुम्हें जो पैसे में देने वाला हो यह तो तुम्हें मिलने वाले है पर इससे पहले मैं तुमसे कुछ question पूछना चाहता हूँ कया तुम फिर से मेरे साथ रहना चाहती हो अगर ललीता उसके साथ रहेगी तुमसे सब कुछ देना चाहता है उसके बहुत लड़ीता से कहता है ललीता बोलती है कि मैं कभी भी तुम्हारे प्यार में नहीं थी मेरे पास कोई option नहीं था इसे वज़े से मैं तुम्हारे साथ द्रे रही थी ललीता को सिर्फ 1000 डॉलर्स चाहिए थे पर हमबड उसे 4000 डॉलर्स दे देता है हमबड हमसे कहता है कि ललीता कैसे भी हो अगर वो मुर्जा भी जाए फिर भी उससे हमेशा प्यार करता रहूंगा कभी भी वो उसे भुला नहीं पाएगा हमबड फिर से हमें गाड़ी में दिखता है और वो इंजोड हो चुका है हमबड हमसे कहता है कि ललीता के साथ मैंने जो भी सब किया वो सब जीजों को में रिग्रेट करता हो ये सब करने के लिए वो शर्मिंदा है पर लास्ट टाइम ललीता को मिलने के बाद उसने जो किया वो उसे रिग्रेट नहीं करता इसके बाद वो डारेक्ली क्विल्टी जो राइटर था उसके पास भोच गया क्विल्टी पर उसने गन लगई और पुछा क्या तुम मुझे पहचानते हो क्विल्टी उसे पहले पैचान नहीं पाया और उसने कहा कि तुम वही होना स्टेफ फादर क्विल्टी इसे सिरेसली नहीं ले रहा था अपना डिंग ले रहा था, सिगरेट पी रहा था फिर हमबर्ड ने एक्जामिन पर गोली चलाए क्विल्टी फिर डर गया क्विल्टी बोला कि मैंने उसके साथ कुछ भी गलत नहीं किया है मैं वैसे भी कुछ लटकियों के साथ कर नहीं सकता हमबर्ड उसे मार सकता है तो क्विल्टी उस पर जबग पड़ता है हमबर्ड फिर से कंट्रोल में आ जाता है क्विल्टी कहता है कि तुम भे इतने सीधी नहीं हो तुमने भी उसके साथ गलती चीज़ी की थी तुमें क्या लगता है कि अगर तुम पर्फेक्ट होते तो मेरे साथ आती यह दोनों फिर से जगड़ा करने लग जाते है और हमबर्ट क्विल्टी को मार देता है मुवी के फर्स में हमने देखा था कि गाड़ी में वो इंजोर्ड है पर यह खुन क्विल्टी का था उसका पीछा पुलिस कर रहे है आगे चल कर वो गाड़ी ठोक देता है और एक मांटन के पास आता है यहाँ पर एक गाव है जहाँ बच्चे खेलने की आवाज आती है हमबर्ट हमसे कहता है कि मुझे बच्चों की आवाज है पर मुझे वो अच्छी नहीं लगी उस आवाज में ललिता का आवाज नहीं है ललिता अब उसके साथ नहीं है इसके बाद हमें बताया जाता है कि ह चाइल्ड को बर्द देती देती मर गई यही मूवी एंड हो जाती है अब अगर हम इस मूवी के कैरेक्टर के बारे में यानि के हमबर के बारे में बात करें तो यह से मूवी हमबर के point of view से है मैंने आपको पहले ही बताया था कि आदमी जब अपनी स्टोरी सुनाता है तो ललीता की मदर मर गई थी ललीता के पास कोई भी option नहीं था तो इसलिए उसे हमबर के साथ रहना पड़ा एक तरह की ललीता की kidnapping ही उसनी की थी आज का वीडियो हम यही खतम करते हैं अगर आप को वीडियो अच्छा लगा तो बहुत सारी इस तरह की movies लेकर आते रहे तो तो इसे में लेंगे